Hello friends and welcome back to Chikis Biology, another video tutorial. In this video tutorial, I am going to discuss about best top biotechnology institutions and universities in the world. आज हम लोग बात करेंगे कि वर्ड में कौन-कौन से biotechnology के reputated institutions हैं, कौन-कौन से reputated universities हैं और हर एक student का ये dream रहता है कि वो किसी भी foreign की university से या किसी भी foreign के reputated institutions से अपना PhD course करें या अपना post-doc course करें after complete your M.Tech course या master course या complete your bachelor course. तो friends, बहुत सारे हमारे इंडिया के ऐसे students होते हैं या हमारे world के ऐसे students होते हैं कि वो लोग biotechnology से कोई भी अपना course कर लेते हैं और इस course को करने के बाद वो लोग सोचते हैं कि फरदर वो post-doc करें किसी भी एक reputated institution में जो biotechnology का एक reputated institution होते हैं हमारे बहुत सारे institutions ठीक हैं या universities हमारी होती हैं तो वहाँ पर dream होता है तो आज हम लोग कुछ जो हमारे world के reputated institutions हैं उनके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में तो हम लोग स्टार्ट करते हैं जो हमारा first यहाँ पर reputated जो हमारी university है वो है रिशनल रिशनलर पॉलिटैक्निक इंसिट्यूट ठीक है नेस्ट हमारा है जोन्स होपकिन्स यूनिवर्स्टी बाल्टीमोर में है हमारा यह और यह हमारे USA में है ठीक है नेस्ट हम लोग बात करते हैं MIT हमारा Massachusetts Institute of Technology यह हमारे USA में है यह भी एक reputated institution है और world का number one institution है यहाँ से भी आप लोग अपना बैचलर कोर्स कर सकते हैं बाय टेक्नोलोजी स्ट्रे में आप लोग अपना master कोर्स कर सकते हैं आप लोग अपना PhD कोर्स यहाँ से कर सकते हैं यहाँ पर admission लेने के लिए जितनी भी universities के बारे में आप लोगों के साथ में आप डिस्कस करूँगा इस वीडियो में या जितने भी institutions के बारे में आप लोगों के साथ में डिस्कस करूँगा तो GRE जो है वो USA में अप्लिकेबल है और GRE के थुरू आप लोग USA की किसी भी एक रेपोटिटिडिव उवस्टी में पाय टेक्मोलोजी की किसी भी कोर्स में आप लोग एडिविशन ले सकते हैं, ठीक है? तो Friends हमने बात कर ली थी MIT के, हम लोग बात करते हैं, University of Pennsylvania, ठीक है? पैने सेलविनिया है, यह हमारा ठीक है? और यह USA में है, नेस्ट हम लोग बात करते हैं, University of California, यह हमारा San Francisco में है, और यह हमारा USA में है, नेस्ट हम लोग बात करते हैं, University College London, ठीक है? यह United Kingdom में है, ठीक है? नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं यूनिवस्टी अप तोक्यों यह हमारा जाबान में है यह भी एक रेपूटेटीड एक तरह से इंसिटूशन आप लोग इसको बोल सकते हैं यह हमारी यूनिवस्टी है ठीक है यहां से भी आप लोग फरदर जैसे मैंने बताया मास्टर कोर् पोस्ट डोग या पिएशडी आप लोग फरदर यहां से कॉंटिन्यू कर सकते हैं या प्रोसीड उसको कर सकते हैं नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इंपेरियल कॉलिज लंदन यह यूनिवस्टी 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 यूनिवस में है USA में है तो यह यहां पर कुछ ही रेपोटेटीड हमारी उनिवस्टी थी जिनके बारे में मैंने आप लोगों के साथ में डिसक्स किया और आप लोग फरदर यहां पर एडमिशन ले सकते हैं उनिवस्टी योनिवस्टी यह वह सभी हमारे डवलब कंट्रियम नहीं है वह सब डेवलब कंट्रियम में हैं वह तो itel बने आप लोगो यह सकते हैं कि मुझे कहीं तो इस य स्कॉर्स करना है तो इस को आप लोग कर सकते हैं फरदर इन सभी उनिवस्टीज में और यहाँ पे आप लोगों को जैसे मैंने बता है वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज आप लोगों को मिलती हैं और आप लोगों को वर्ल्ड क्लास जो हमारे एक तरह से इंस्ट्रूमेंट्स होती है बाय टेक्नोलोगी से रिलेटेड़ वह सभी इंस्ट्रूमेंट्स आप लोगों यहाँ पर उपरेट करते हैं और जैसे MIT है तो MIT तो वर्ल्ड का नंबर मन है तो यहाँ पर आप लोगों को और भी उप्रचिनिटीज मिलेंगी और भी आप लोगों को इहाँ पर बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आप लोग जो हमें जो हमारे कुछ इंपोटेंट कॉइंट्स हैं उनसे अवैर कराता रहूं। यह वीडियो आप लोगों को एक सही पात प्रोवाइड कराएगी और आप लोगों का वेल जैसे मैंने बताया कोई question है कोई query है या कोई problem आप लोगों को है regarding this video या regarding this topic so you are type in the comment box तो मैं उसका reply करता हूँ अमेश है ठीक आप लोगों के लिए so thank you friends thank you for watching